रविवार को सीतापूर में खाकी का अंदाज बदला बदला नजर आया बेटियां थानेदार बंजलवा बिखेर रही थी शशक्त नारी और सुरक्षित समाज की आधार शिला बना मिशन सक्ती अभियान परवान चड़ा मौकाथां तराश्टी महिला दिवस के पूर्व दिवसका और आदेश SPRP सिंग का सीतापूर के विभिन थानों में च्छात्राओं को थाना प्रभारी न्यूक्त किया गया मौडन पबलिक इंटर कालेज लहरपूर की च्छात्रा प्रियंका पुत्री दिनेश कुमार को सीना हेलमेट बाइक चला रहे वाहन चालकों का चालान काटा वही अतरिया में जान दीव दिगरी कालेज पांडे पुर्वा की बिये दुती वर्ष की च्छात्रा शद्धा बाशपेई पुत्री अरुण कुमार बाशपेई को धाना प्रभारी न्यूक्त किया गया शद्धा ने आने वाली सिकायतों को सुना और त्वरित कारवाई के आदेश थी राजा बहदूर इंटर कालेज की कक्छा 11 की 76 आरुशी पुत्री आयुश को कमलापूर थाना का प्रभारी बनाया गया आरुशी ने थाना प्रभारी बनते ही अपने करतेमों की जानकारी ली साथ ही महिला हेल्पडेस का जैचा लिया पिसावा में ग्राम गुर संडा की रहने वाली रागनी अवस्थी पुत्री राजेश अवस्थी को थाना प्रभारी बनाया गया जबकि मानपूर में कारिकारी थाना प्रभारी सुईटी सिंग और सीनिय सब एक्सपेक्टर की कमान कृतका देवी को सौफी गई जिनों ने आ सदापतीन प्रकालेज सेमरी सदरपूर की छात्रा है को थाना प्रभारी बनाया गया साक्षी ने कमान मिलते ही शहर बाजार महला कस्पा सदरपूर में विना हेलमेट बाइट चलाने वाले चालकों की चेकिंग कर एमबी एक्ट के तहत कारवाई की सेक्रेड हार्ट कक्षा की छात्रा परी मिश्रा पुत्री रजनीश मिश्रा को सिधहुली का कोत्वाल बनाया गया जो की सिधहुली के ही महला गांधी नगर की रहने वाली हैं परी ने पदभार ग्रहन कर जन्ज शिकायतों को सुना और हल्प डेक्स की विवस्थाएं देखे तथा कार्यालय के पुत्री अर्बिंद कुमार बाचपेई को रामपूर कला का प्रभारी बनाया गया प्राइशी ने महिला डेस्ट वामाल खाने का जायजा लिया गांजेर इंटर कालेज की छात्तरा सिर्जिका बाचपेई पुत्री नीरज बाचपेई निवासी कायस्थन टोला को थाना तंबाउर की कमान सौपी गई सिकायतों को सुनने के बाद उन्होंने कारवाई के निर्देश दिये सीता इंटर कालेज महमुदाबाद की छात्तरा भूमका सिंग को महमुदाबाद का कोत्वाल बनाया गया भूमका ने वाहन चेकिंग पुलिसिया गस्त भरमाल और पुलि नजर आई सभी के द्वार आप बताया गया कि वा इस अद्वुत छड को अपने आप में जी कर गौरवानवित महसूस कर रही है आई इंडिया की रिपोर्ट इस्टूडी आईस लखनों में ही सिविल सिवा की तैयारी के लिए के बेस्ट फैगलिटी के साथ एक मॉडरन कैंपस उपलब्द करा रहा है अब स्टूडेंट बारवी के बाद ही आईस और पीसेस की तैयारी कर सकते हैं इसमें बारवी के बाद आप ग्रेजुएशन करते हुए जो छात्र हैं वो आईस के परिक्षा के लिए तैयार किये जाते हैं अगर आप ग्रेजुवेशन कर चुके हैं तो आप हमारे स्पेशल बैच में आईस और पीसेस की तैयारी कर सकते हैं इस्टूडी आईस स्टूडेंट के रहने और खाने की व्यवस्ता भी लिए